मनिपूर में फिर भड़की हिंसा तीन लोग की हत्या मनिपूर में हिंसा रुखने का नाम नहीं ले रही है बीते दिनों पुलिस और सेना की मदद से हिंसा की आग को शांत किया गया था लेकिन एक बार फिर वहां आग जनी और खुनी खेल चुरू हो गया है बीती राद विष्णूपूर जिले में कुछ उपद्रवियों ने मैतेई समुदाई की तीन लोगों की हत्या कर दी उपद्रवियों ने हिंसा के साथ कई घरों को भी जला दिया पुलिस ने कहा कि मैतेई समुदाई के बफर जोन को पार कर कई लोग खुस आए और उन्होंने वहां गोली बारी की विष्णूपूर के क्वाक्टा जेत्र के पार केंद्र सरकार के आदेश के तहद बफर जोन बनाए गया है फाइरिंग के साथ पुलिस के हथियार लूटे बीते दिन विष्णूपूर में हमला हुआ था और उपद्रवियों ने इंडिया रिजर्व बटालियन आई आर बी के बटालियन मुख्याले में तोड़ फोड कर हथियार चुडा लिये थे असॉल्ट राइफलों के साथ पुलिस के कई हथियार और करीब 19,000 गोलियां चोरी की गई थी उपद्रवियों को रोकने के लिए सुरक्षा बलों ने कई राउंड फायर किया हाला कि उपद्रवियों के हमले में कई सुरक्षा कर्मी घायल भी हो गए मनिपुर में हिंसा शुरू होने के बाद पुलिस ने गुरुवार को कहा कि पिछले 24 घंटे में राज में स्थिती तनावखूंड बनी हुई है पुलिस ने कहा कि गोली बारी और हिंसा की चुटपुट घटना हुई है और भीड में विष्णपुर के किरेन फाबी और ठंगलावई में पुलिस चौकी पर हमला किया गया है पुलिस ने इसी के साथ जनता से अफवाओं पर विश्वास ना करने और फर्जी वीडियो से सावधान रहने की अपील की है पुलिस ने लोगों को फर्जी वीडियो की रिपोर्ट करने के लिए एक हेल्प्राइंड नमबर भी जारी किया है